देश का नमबा वन चैनल जी राजस्तान और मेरा नाम है हारदिक दवे देश की राजधानी दिली के कोचिंग सेंटर में एक हादसा हुआ जहां 10 से 12 फीट तक पानी भरा और 3 बच्चों की दर्दनाख मौत हो गई डूबने से क्यों? क्योंकि बेस्मेंट में बगएर परमीशन, बगएर इजाज़त, बगएर फायर एनोसी के कोचिंग चलाई जा रही थी, लाइब्रेरी बना दी गई थी बायोमेट्रिक एंट्री एक्जिट गेट बंद हो गए, मशीने खराब हो गई बच्चे बेंच के ऊपर चड़कर अपनी जान की गुहार लगाने लगे कि कोई उन्हें बचा ले लेकिन रस्तियां दिख नहीं रही थी, पानी इतना गंदा था, गंदा पानी इन मासूम बच्चों, श्रेया यादव आपकी टीवी स्क्रीन पर, तानिया सोनी आपकी टीवी स्क्रीन पर, नेलविन आपकी टीवी स्क्रीन पर ये तीनो बच्चे अब इस दुनिया में नहीं रहे क्योंकि वो गंदा पानी इनके फेप्रों में भर गया डूबने से तीनों बच्चों की मौत हो गई जो भविश्य के IS, IPS हो सकते थे इन कोचिंग सेंटर्स ने हादसों से क्या सबक लिया बड़ा सवाल ये कि जो कोचिंग संसान आप से आपके संघर्ष की आपकी गाड़ी कमाई ले लेते हैं और आपके बच्चों की जिन्दगी सवारने की जिम्मेदारी अपने कंधों पर उठाते हैं कहीं वो मौत का सौदा तो नहीं कर रहे कहीं वो जिन्दगी बनाने की बजाए जिन्दगियां उजार तो नहीं रहे कहीं वो आपका पैसा ही लेकर आपके ही बच्चों को मौत तो नहीं बाट रहे कहीं वो IAS, IPS बनाने का लालच देकर डिस्काउंट के नाम पर आपसे कैश लेकर आपके ही बच्चों को खत्म तो नहीं कर रहे क्या तैयारियां हो रहे हैं कोचिंग सेंटर्स में ये दिल्ली की बात नहीं है, ये कोटा की भी बात है क्योंकि कोटा भी कोचिंग हब है, छोटे-छोटे बच्चे पढ़ने के लिए आते हैं और हर दिन कोई नो कोई बच्चा फासी के फंदे पर लटक जाता है बार-बार कहा जाता है कि क्या होस्टल में एंटी हेंगिंग सिस्टम है, नहीं है क्या कोचिंग में फायर एनोसी है, नहीं है क्या कोचिंग में तैयारियां होती है बच्चों की सुरक्षा की, नहीं होती क्या वहाँ पर फ्रस्ट्रेट होता है, नहीं होता है बहुत से ऐसी चीजें हैं जो बार-बार सवाल खड़े करती हैं कि क्या कोचिंग सेंटर्स तयार हैं बच्चों की सुरक्षा के लिए अगनी सुरक्षा हो पानी से सुरक्षा हो या स्वास्त के लिए जो मुलभूत अविशकता हैं होती हैं क्या कोचिंग सेंटर्स में वो करेंगे कि क्या तैयार्यां हो रही है जैपूर से मेरसा विन Tipp जुड़ के दूस्रे इलाके से मेरसा दिनेश दिवाडी जुड़ गया है । coach अब कोटा सी राजेंद्र भारत्वाज है और जोत्पूर से राकेश भारत वाज है तक सहब से पहले दिनेश आपका करते हैं राजधानी दिल्ली में क्या हुआ उससे राजधानी जैपुर ने क्या सबक लिया आपके असपास जो कोचिंग सेंटर हैं महा बच्चों से बात कीजिए क्या यहां पर भी कोचिंग सेंटर वैसे ही चल रहे हैं जैसे दिल्ली में चल रहे हैं बताईए बिल्कुल हार्दिक देखिए राजदनी दिल्ली में जो गटना हुई कहीना कहीं पूरे प्रदेश को बलकि पूरे देश को उससे सबग लेना चाहिए था लेकिन कहीना कहीं ये बातें सिर्फ कहने सुनने तक रह जाती और सबक लेकर सुधार जैसे इस्टिक कहीं नजर नहीं आती मैं कुछ दिनों पहले लेके जाँगा हमारे दर्सकों को गुजरात का एक हादसा हमने देखा था फंजोन का जहांपे फंजोन में हादसा हुआ और लगबग 36 के पार वो आंकड़ा मोत काकड़ा पार हुआ लेकिन उसके बाद भी खानापूर्ती जैसी कारवाई यह हुई कुछ आलात ऐसे ही नजर आ रहे हैं यह तस्वीरे में मेरे सयोगी से कहकर एक बार दिखाऊंगा कि हम एक लाइबरेरी में खड़े हैं यह लाइबरेरी बैस्मेंट में जिसके तस्वीरे हमने दिखाई पहले भी दिखाई नहीं सिर्फ यह एक महज यह लाइबरेरी बलकि राजदानी जैपूर के दरजनो कोचिंग संस्थान दरजनो लाइबरेरी ऐसी इस्थिती में है जो कि बैस्मेंट में जिनके सिंगल एंट्री एक्जिट रास्ते है इजाज़त बिलकुल नहीं है और जहां है वहाँ पहले पूरी व्योस्ताओं के साथ तमाम व्योस्ता दुरुस करने के बाद परमिसन ली जाती है लेकिन जो जिम्मेदार है चाहिए वो शिक्षय विभाग हो नगन निगम हो जेडिय हो और पुलिस हो तमाम वो जिम्मेद पर यह कहीना कहीं खिलवाड कर रहे हैं जो की सेंक्रों किलोमेटर दूर दराज के गाउं से अपना भविश्य अपना करियर समारने के लिए गाउं राजदानी मुक्याले पर आया है मेरे साथ कुछ स्टूडेंट है सीधा उनी से बात करते हैं क्या नाम आपका कि शर्खष्य कुमार गुज़ा से विलाउंग करता हूं तरह सीकर से जैपूर पढ़ने आए जी सर जैपूर की जो कोचिंग सेस्तानों में पढ़ रहे हैं लाइब्रेरी में पढ़ रहे हैं क्या सुरक्ष्य वियोस्ताओं को लेकर किस तरह का लात है सबसे पहले तुमें हमेशा आख लगने पर ही कुवागा नहीं खोडा सकता है। ऐसे हर एक आपदा का स्डिये मिल्ग को ऑपनी जान घ्री नहीशकर नहीं इन है बुद्ध दिनाम & पर प्लाइन कर रहा तो मैंय łáriz नज्दी के पड़ता में रहे यहांसे डेटक बिलिए चीज रफ्टबशी इन बहुत गंबीर तरीके जोटो लिए हैं किस तरह के हालात आपको लगते हैं आप तो कोचिंग संस्तानों की बात करो तो यहां पर अब अब यह तक ऐसे कोई आपको दाखा हमने सामना किया नहीं बाइक जीसे साफ से दिल्ली में होए हैं ऐसे इन कैसे से जैपूर में भी हो सक करें या अपनी जान बचाएं या फिर सड़कों पर उतर कर प्रदर्शन करने लग जाएं प्रोटेस्ट में शामिल हो जाएं चात्र करें क्या कोटा का सिस्टम कैसा है बताइए प्रोटा के सिस्टम की बात की जाए तो प्रोटा का सिस्टम इस मामले में पूरा प्रेलियर है इसलिए कर जा सकता है क्योंकि अभी मैं जिस जड़े कड़ा हुआ हूँ वहां की रियाल्टी चप्षेज में ने की तो केमरा साथी प्रसंट के फिर एक बार कहूंगा जी रा प्रेलियर बैसमें पर हम खड़े हुए है यह कोटा चा जवार नगर इलाका है जवार नगर इलाका होने के साथ नहीं यहां पर जब भी बारिश के आहलात होते हैं तो नहां पर 44 फिस पानी यहां पर बरा होता है अगर आम आदमी से भी बात करना चाहें है तो वह भी बताएंगे के यहां पर पानी के क्या आलाक है भाई साथ जब भी यहां बारिश आती है तो पानी कित्मात बर जाता है पूरे लोड़ पर बर जाता है लोगों को आने जाने में भी दिक्कत होती है तो ऐसे में जजिल बिल्ली में हास्था हुआ यूपीएची का एज्ञाम देने वाले तीन बच्चों की मोत हो गई पानी बढ़े और वोड़े एसे में वोता को शिक्षा नजीर के नाम से देना जाता है ऐसे में बेस्मेंट में लाइब मेरिया पोस्टिं चलाना सही है ग तो बेस्मेंट में जिसें एक जिट और इंट्री दोनों एक ही जगे होते हैं तो अगर कुरी आग लग जाए पिशन हास्था हो जाए तो बच्चे किस तरह से निख लेए हैं देखो जी राजसान के पास सवाल कही है और इन सवालों का जवाब वो व्यापारी नहीं दे सक परोसी कोचिंग संचालकों के साथ बड़ा अच्छा जुडाव है तो क्या